नवश्कार, कारकम में मेरे साथ उपस्तित गुजरात के राजबाल आचारी स्री देवरत जी, भारत सरकार में मेरे साथी भायरमेश जी, कुजरात के मुख्य मंत्री विजे रुपानी जी, कुजरात के शिक्षा मंत्री स्थिमान पुपेंदर सिंग जी, UGC के चैर्मेन प्रफिसर डिपी सिंग जी, बाबसाब अम्बेड कर ओपन उनिवर्सिटी की वाई चांचलर प्रफिसर अमी उपाद्य है जी, Association of Indian University AIU के प्रफिसर तेज पताब जी, सभी उपस्तित महानुभाव और साथियों, आज जब देश आज हादि कामरूत महोत्सम मना रहा है, तो उसी कानलफेन में बाबसाब आम्बेड कर की जन्म जेन्ती का आउसर, हमें उस महान यग्य से भी जोडता है, और भविश की प्रिणा से भी जोडता है, मैं कृतक ग्यराश्ट की तरफ से, सभी देश्वास्यों की तरफ से, बाबा साहिब को आधर पुरुबग सद्धान जले अर्पित करता हूं, साथियों आजहादी के लड़ाइब हैं, हमारे लाखों, करोडों, स्वाधेंता से नानियों ने सम्रस समावे सी भारत का सपना देखा था, उन सपनों को पूरा करने की शुरुवात बाबा साहब ने देश को सम्मिधान के देखर के की थे, आज उसी सम्मिधान पर चलकर भारत एक नया भविश्य गड़ रहा है, सभलता के नये आयाम हासिल कर रहा है, साथियों आज इस पवित्र दिन एस्सोशेशन आफ इंडियन उनिवर्सिटी के वाई चांसलर्स की 95th मीटिंग भी हो रही है, बाबा साहब अंबेड कर ओपन उनिवर्सिटी में, बाबा साहब सम्म्रस्ता चैर की स्थापना की गोश्णा भी हुई है, अभी बाबा साहब के जीवन पर, उनके विचारों पर, आदर्शों पर, भाई किशोर मकवाना जी की चार पुस्तकों का लोकारपन भी हुआ है, मैं इन प्रयासों से जुड़े सभी महनुभावों को बढ़ाई देता हूँ, साथियों भारत दुनिया में मधरब डेमोक्रेसी का गर्व अनुभव करता है, डेमोक्रेसी हमारी स्रभ्यता हमारे तौर तरीकों का एक प्रकारचे हमारी जीवन पद्धती का एक महज हिस्सा रहा है, आजादी के बाद का भारत अपनी उसी लोकतंत्रिक विरासत को मजबूत करके आगे भड़े, बाबा साहब ने इसका एक मजबूत आधार देश को दिया, बाबा साहब को अब हम पढ़ते हैं, समझते हैं, तो हमें एसास होता है कि वो एक यूनिवर्सल वीजन के ब्यक्ति थे, स्रिकिशोर मक्वाने जी की किताब में बाबा साहब के इस वीजन के स्पष्ठ दर्शन होते हैं, उनकी एक पुस्तक बाबा साहब के जीवन दर्शन से परिचित कराती है, दूसरी किताब उनके व्यक्ति दर्शन पर केंद्रित है, इसी तरह तीसरी किताब में बाबा साहब का राष्ठ दर्शन हमारे सामने आता है, और चोथी किताब में उनके आयाम दर्शन को देश वाच्चियों तक ले जाएगी, ये चारों दर्शन अपने आप में किसी आधुनिक सास्त्र से कम नहीं है, मैं चाहूंगा कि देश के विश्विद्यालव में, कॉलेजों में, हमारी नई पीड़ी, ज्यादा से ज्यादा इन पुस्तकों को और ऐसे कई पुस्तकों को भी पढ़ें, समरत समाज की बात हो, दलीत वंचीत समाज के अधिकारों की चिंता हो, महलाओं के उत्थान और योगदान का प्रश्ण हो, शिक्षा और विज्ष कर उत्थे शिक्षा पर बाबा साब का वीजन हो, इन सभी आयमों से देश के युवाओं को बाबा साब को जानने समझने का आउसर मिलेगा, साथियों, डॉक्टर आम्बेड कर कहते थे, मेरे तीन उपाश्य देवता है, ज्ञान, स्वाविमान और शील, यानि नौलेज, सेल्फ रिस्पेक्ट और पॉलाइटनेज, जब नौलेज आती हैं, तभी सेल्फ रिस्पेक्ट भी बढ़ती है, सेल्फ रिस्पेक्ट से व्यक्ति, अपने अधिकार, अपने राइट के लिए, एवेर होता है, और इक्वल राइट से ही समाज में सम्रस्ता आती हैं, और देश प्रगति करता है, हम सभी बाबा साब के जीवन संगर्स से परिचीत हैं, इतने संगर्सों के बाद भी, बाबा साब जिस उंचाई पर पहुँचे, वह हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है, बाबा साब आमबेड कर हमें जो मार दिखा कर गए हैं, उस पर देश निरंतर चले, इसकी जिम्मेदारी हमारी सिक्षा व्यवस्ता पर, हमारे विश्व विध्यानों पर हमेशा रही हैं, और जब प्रश्ण एक राष्ट के रुप में साजा लक्षों का हो, साजा प्रयासों का हो, तो सामोही प्रयास ही सिद्धी का माध्यम बनते हैं, इसलिए मैं समझता हूँ, इसमें Association of Indian Universities की भूमी का महत्वपुन हो जाती है, AIU के पास तो डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्ण जी, डॉक्टर शामा प्रशाज मुखद जी, स्रिमती हांसा महता जी, डॉक्टर जाकीर हुसेंच जी, जैसे बिद्वानों की भी एक बहुत बड़ी लंबी बिरासत है, डॉक्टर राधा करसं जी कहते थे, दा एंड प्रोड़क्ट रब एड्यूकेशन रूट बी, अप्री, क्रिएटिव मैं, बैटल अगेंज हिस्टोरिकल सरकम्स्टंसीज एंड एड़्वर्सिटीज अब नेचर, ताथ पर यह यह, कि शिक्षा को वो, और शिक्षा वो हो, जो व्यक्ति को मुक्त करें, वो खुल कर सोचे, नई सोच के साथ नया निर्मान करें, उनका मानना था, कि हमें अपना एजुकेशन मैनेजमेंट पूरे वर्ड को एक यूनिट मानकर विक्सित करना चाहिए, लेकिन साथ ही, वो एजुकेशन के इंडियन करेक्टर पर भारतिये चरित्र पर भी उतना ही बल देते थे, आज के ग्लोबल सिनेरियो में ये बात और भी महत्वपुण हो जाती है, अभी यहाँ पर नई राश्टिय शिक्षान निती और उसके इंप्लिमेंटेशन प्लान पर स्पेशल इसूस रिलिज किये गए हैं, ये इशूस इस बात के डिटेल डॉक्यमेंट्स है कि नेश्टनल एजुकेशन पॉलिजी एक फुचरिस्टिक पॉलिजी है, ग्लोबल परामीटर्स की पॉलिजी है, आप सभी विद्वज्जन नेश्टनल एजुकेशन पॉलिजी की बारिकियों से परिचीत हैं, डॉक्टर डाधा कृष्ण जी ने एजुकेशन के जिन परपज की बात कही थी, वही इस पॉलिजी के कोर में दिखता है, मुझे बताया गया है कि इस बार आपने सेमिनार की थीम वो भी यही रखी है, इंप्लिमेंटिंग नेश्टनल एजुकेशन पॉलिजी 2020 टू ट्रांस्फॉर्म हाइर एजुकेशन इन इंडिया, इसके लिए आप सब बधाई के पात रहें, मैं एनिपी को लेकर लगातार विशे सग्यों से चर्चा करता रहा हूँ, नेश्टनल एजुकेशन पॉलिजी जितनी प्रेक्टिकल है, उतनी ही प्रेक्टिकल इसका इंप्लिमेंटेशन भी है। साथियों, आपने अपना पूरा जीवन शिक्षा को ही समतित किया है। आप सब भली भाती जानते हैं कि हर स्टूडेंट का अपना एक सामर्थ होता है, शमता होती है। इनी शमताओं के आधार पर स्टूडेंट्स और टीचर्स के सामने तीन सवाल भी होते हैं। पहला वो क्या कर सकते हैं। दूसरा अगर उन्हें सिखाया जाए, तो वो क्या कर सकते हैं। और तीसरा वो क्या करना चाहते हैं। एक student क्या कर सकता है यह उसकी inner strength है लेकिन अगर हम उनकी inner strength के साथ उन्हें institutional strength दे दें तो उसमें उनका विकास व्यापक हो जाता है इस combination से हमारे युवा वो कर सकते हैं जो वो करना चाहते हैं इसलिए आज देश का खास जो skill development को लेकर है आज जैसे जैसे देश आत्म निर्भर भारत भ्यान को लेकर आगे बढ़ रहा है skill युवाओं की भूमी का और उनकी निमान भी बढ़ती जा रही है साथियों डॉक्टर शामा प्रसाज मुखर जी ने skills की इसी ताकत को देखते हुए देश को पहले सिक्षन सहुस्तानों और उद्योगों के कोलोबरेशन पर बहुत जोर दिया था आज तो देश के पास और भी असिम अवसर हैं और भी आधिनिक दोर के नए नए उद्योग है आर्टिफिशल इंटेलिजेंस इंटरनेट अफ तिंग्स और विक डेटा से लेकर 3D प्रिंटिंग, वर्चुल रियालिटी, रोबोटिक्स, मोबाइल टेकनोलोजी, जियो इंफर्मेटिक्स और स्मार्ट हेल्ट केर के डिपेंस सेक्टर तक आज दुनिया में भारत फ्यूचर सेंटर के रूप में देखा जा रहा है इन जरुनतों को पूरा करने के लिए देश लगातार बड़े कदम भी उठा रहा है देश के तीन बड़े शहरों में इंडियन इंस्टिटूर्ट अब स्किल्स की स्थापना की जा रही है कुछ महीने पहले दिसंबर में ही इंडियन इंस्टिटूर्ट अब स्किल्स मुंबई में पहला बैज भी शुरू हो गया है नेसकॉम के साथ भी 2018 में फ्यूचर स्किल्स इनिशेटिव शुरू किया है ये इनिशेटिव 10 Emerging Technologies में डेड़ सो से जादा स्किल्स सैट्स की ट्रेनिंग देता है साथ यो नई राष्ट्रिय सिख्षा नीती में NETF का भी प्रावधान है जो सिख्षा में टेक्नोलोजी के जादा से जादा इस्तमाल पर जोड़ देता है हम यह चाहते हैं कि सारी उनिवर्सिटीज मल्टी डिस्सिप्लिनरी बने हैं हम स्टूडेंस को फ्लैक्सिबिलिटी देरा चाहते हैं जैसे Easy Entry Exit और Academic Bank of Credit बना कर आसानी से कहीं भी कोर्स पुरा करना इन सभी लक्षों को प्राप्त करने के लिए देश की हर उनिवर्सिटी को साथ मिलकर एक दूसरे से तानमेल बिठा कर काम करना ही होगा इस पर आप सभी वाइस चांसलर्स को विशेश ध्यान देना होगा देश में जो नई नई संभावनाय हैं जिन जिन छेत्रों में हम संभावनाय पैदा कर सकते हैं उनके लिए एक बड़ा स्कील पूल हमारी उनिवर्सिटी में भी तैयार होगा आप सभी से आग रहें कि इस दिशा में और तेजी से काम हो एक तैस समय के भीतर उस काम को समाप्त किया जाए साथियों बाबा साब आमबेड करके कदमों पर चलते हुए देश तेजी से घरीब, दलीद, पीडीद, शोशित, बंचीद सभी के जीवन में बड़लाव ला रहा है बाबा साब ने समान अवसरों की बात की थी समान अधिकारों की बात की थी आज देश जंदन खातों के जरिये हर व्यक्ति का आर्थिक समाविस कर रहा है डिबीटी के जरिये गरीब का पैसा सीधा उसके खाते में पहुँच रहा है डिजिरल एकॉनमी के लिए जिस भीम यूपी आई को शुरू किया गया था आज वो गरीब के बहुत बड़ी ताकत बना है डिबीटी के जरिये गरीब का पैसा सीधा उसके खाते में पहुँच रहा है आज हर गरीब को घर मिल रहा है मुप्त बिजिरी कनेक्शन मिल रहा है जब उसी प्रकार से जल जीवन मिशन के तहट गाउं में भी साप पानी पहुचाने का एक भरपूर मिशन मोड़ में काम हो रहा है कोरोना का संकर आया तो भी देश गरीब मद्दूर के लिए सबसे पहले खड़ा हुआ दुनिया के सबसे बड़े वेक्शिनेशन प्रोग्राम में भी गरीब अमीर के आधार पर कोई भेदभाव नहीं है कोई अंतर नहीं है यही तो बावा साब का रास्ता है यही तो उनके आदर्श है साथ्यों बावा साम हमेशा महिला ससक्तिकरन पर बल देते थे और इस दिशा में उन्होंने अने प्रयास किये उनके इसी वीजन पर चलते हुए देश आज अपनी बेटियों को नए नए अवसर दे रहा है गर और स्कुल में सौचालेस से लेकर सेना में युद्ध की भुमिकाओं तक देश की हर पालिसिक के केंदर में आज महिला है इसी तरह बाबा साहब के जीवन संदेश को जन जन तक पहुँचाने के लिए ही आज देश काम कर रहा है बाबा साहब से जुड़े स्थानों को पंच तिर्थ के रूप में विक्सित किया जा रहा है कुछ साल पहले मुझे डॉक्टर अंबेड कर इंटरनेशनल सेंटर के लोकारपण का आउसन मिला था आज ये सेंटर सामा जीव को आर्थिक विशव पर बाबा साहब के जीवन पर रिशर्च के कैंदर के रूप में उभर रहा है साथियो आज हम आज आज के 75 साल के करीब हैं और अगले 25 सालों के लक्ष हमारे सामने हैं देश का ये भविश भविश के लक्ष और सफलता हैं हमारी युवाओं में से जुड़े हुए हैं हमारी युवाओं ही इन संकल्पों को पूरा करेंगे हमें देश के युवाओं को वो उनकी समर्थ के हिसाब से अफसर देने हैं मुझे पूरा भरोसा है कि हम सब के ये सामुहिक संकल्प हमारे सिक्षा जगत के ये जागरत प्रयास नए भारत के इस सपने को ज़रू पुरा करेंगे हमारे ये प्रयास ये परिश्रम ही बाबा साब के चरणों में हमारी सद्धान्जनी होगी इनी शुब कामनाओं के साथ मैं फिर एक बार आप सब को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ नवरात्री की शुब कामनाई देता हूँ आज बाबा साब आमबेड करके जन्म जहनती पर विशेश रुप से शुब कामनाई देता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद